हेलो दोस्तों, आज हम मार्केट के ओवरऑल व्यू से रिलेटेड बातें करेंगे। अगर हमें यहाँ पर व्यू पता रहेगा तो हमें कहीं ना कहीं आसानी होगी कि आगे हमें क्या करना है उसमें डिसीजन लेने के लिए। तो स्टॉक मार्केट में किस तरीके से काम करना है, है ना, वो हमेशा एक कदम पहले तैयारी करके ही हम आगे बढ़ सकते हैं। तो आज हम इससे रिलेटेड ही बातें करेंगे, कुछ डेटा से फैक्ट से रिलेटेड बातें करेंगे। क्या मार्केट यहाँ पर ऊपर जा रहा है या फिर यहाँ से मार्केट नीचे आ रहा है, <clears throat> वो सभी प्रोबेबिलिटीज पे हम यहाँ पर बात करते हुए नजर आएंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा, देखिएगा, ताकि आपको यहाँ पर पूरा एक आइडिया लगता हुआ नजर आए। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel IAMSMALLCAPINVESTOR को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखना। और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ कि वीडियोस को जाइए, देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने सीखने को यहाँ पर मिलती हुई नजर आएगी। दूसरी बात, अगर किसी को साथ में काम करना है और या फिर बारीकियां सीखनी है कि शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, जब तक आपको ये नहीं पता रहेगा तब तक आप कैसे यहाँ पर समझ पाओगे। तो वो ही चीज़ें हम यहाँ पर सिखाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, यहाँ पर नंबर मिल जाएगा, उस कोर्स को आप कर सकते हो। Basics to advance technical research fundamental सब चीज़ आपको यहाँ पर बताते हुए नजर आएंगे। शेयर यहाँ से ही क्यों भागा, शेयर यहाँ से ही क्यों गिरेगा, वो सब चीज़ के आंसर आपको मिलते हुए नजर आएंगे। तो उन नंबरों पे आप नोट कर सकते हो। और साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो साइज अच्छा है तो भी आप हमें उन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी लाइक कमेंट शेयर, चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि देखिए मार्केट में चल क्या रहा है। ठीक है, मार्केट आपको दिखाई देगी कि देखिए 200 पॉइंट ऊपर है, मिड कैप, मिड कैप भी देखोगे तो ऊपर है, बट मार्केट ओवरऑल आपका पोर्टफोलियो की अगर बात करें तो शायद कहीं ना कहीं या तो नो लॉस नो प्रॉफिट पे या फिर लॉस में होते हुए दिखाई देंगे। तो उसके पीछे का रीजन क्या है वो सब चीज़ हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो यहाँ लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप सबसे पहले डेटा को देख लेते हैं कि डेटा क्या है, क्या रहा है। तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है हाफ, हाफ बिलियन डॉलर पूरे मार्च के महीने में, ठीक है, month till and till date, ठीक है ना। यहाँ पर एफ आईज ने बाइंग करी है, नेट बाइंग पॉजिटिव है। इसके अलावा अगर हम डी आई एस की बात करें तो आपको पता चलेगा कि जो नेट बाइंग है वो 56,000 करोड़ रुपीस के आसपास की नेट बाइंग है, ठीक है ना। तो क्या हो रहा है, तो यहाँ पर बाइंग अच्छी खासी आती हुई दिखाई दे रही है, बट ये तो बात कर लेते हैं लोग कि नेट परचेज, बट अगर गहराई में उतरोगे समझोगे तो आपको समझ में आएगा कि एफ आईज ने लगभग 3,65,000 करोड़ रुपए की यहाँ पर बाइंग करी है, ठीक है, बट उसके साथ में यहाँ पर 3,62,000 करोड़ रुपए की सेल भी किया है। तो मतलब कुछ ना कुछ शेयरों में यहाँ पर सेल हुआ है, ठीक है, और कुछ ना कुछ शेयरों में यहाँ पर बाइंग हुआ है, और यहाँ पर बाइंग हुआ है ये पर्टिकुलर पीरियड में, ठीक है, जो यहाँ पर बाइंग हुआ है तो वहां पर तो तेजी और बाकी दूसरी जगह पर यहाँ पर मंदी आती हुई दिखाई दे सकती है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन हमेशा बना रहता है और हमेशा बना रहेगा, इस चीज़ को हमेशा आपको ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पर देखें तो आफ्टर टू मंथ्स एफ आईज यहाँ पर बाइंग के मोड पे आए हैं, बाकी अपने डी आईज तो लगातार यहाँ पर बाइंग कर ही रहे हैं, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं डेटा से रिलेटेड। तो यहाँ पर निफ्टी की बात करें उससे पहले हम थोड़ा अमेरिकन मार्केट की तरफ चलते हैं और उसे एक बार एनालाइज कर लेते हैं, तो आपको समझ चले समझेगा कि यहाँ पर जो अमेरिकन मार्केट है, ठीक है ना, वो यहाँ पर पॉजिटिविटी यहाँ पर शो कर रहा है, बट जो ये कैंडल बनी है ये थोड़ी नेगेटिव कैंडल है। अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है लगभग उनतालीस हज़ार आठ सौ के आसपास, जो इसका हाई था उनतालीस हज़ार आठ सौ छियासठ, उसे क्रॉस करता है तो मैं समझ सकता हूँ कि यहाँ पर तेजी होगी। अदरवाइज यहाँ पर हो सकता है कि थोड़ा कंसोलिडेशन मोड या यहाँ पर थोड़ा सा गिर-, गिरावट के बाद कंसोलिडेशन मोड का आके फिर ऊपर जाता हुआ दिखाई दे। अदरवाइज इंडेक्स की ओवरऑल बात करूँ तो पॉजिटिव नजर आता है। सेम एज इट इज हम यहाँ पर बात करें यहाँ पर नैस्डैक की, तो नैस्डैक में भी आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि पॉजिटिव ही चलता हुआ नजर आ रहा है, कोई तरीके की नेगेटिविटी मुझे दिखाई नहीं देती, बीच में गिरावट होती रहती है, दैट इज स्टॉक मार्केट, ठीक है ना, और बीच में गिरावट हमेशा रहेगी और वो हमेशा ही रहती हुई दिखाई देगी। अब बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी की, तो निफ्टी फिफ्टी क्या कह रही है? निफ्टी फिफ्टी कह रही है आई एम पॉजिटिव, ठीक है, और मुझे भी लग रहा है यहाँ पर पॉजिटिव है। थोड़ा सा यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में कंसोलिडेशन फेज में ये शेयर पूरा इंडेक्स जा सकता है। मार्च ठीक नहीं था क्योंकि इस ये गिरावट बेशक से छोटी सी थी, बट इसमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर जाती हुई दिखाई दी, कुछ रिकवर भी होती हुई दिखाई दी। यहाँ पर कंसोलिडेशन मोड है, जैसे यहाँ से निकलेगा चीज़ें और ऊपर जाती हुई दिखाई देगी, ठीक है। तो यहाँ पर पॉजिटिव व्यू यहाँ पर है, ठीक है, इलेक्शन वगैरह है, हो सकता है कंसोलिडेशन में एक आध महीने और प्रॉब्लम दे, बट उसके बाद जब भागेगा तो अच्छा खासा भागता हुआ नजर आता हुआ दिखाई देगा मार्केट। इसके अलावा और फेड के रेट कट भी है, ठीक है, तो वो सब चीज़ पॉजिटिव इम्पैक्ट कहीं ना कहीं डालता हुआ दिखाई देगा। मिड कैप की बात करें तो मिड कैप आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मिड कैप जो गिरावट हुई थी वो रिकवर होता हुआ दिखाई दे रहा है, बट मुझे यहाँ पर इस पर्टिकुलर जोन में क्या दिखाई देता है, इस पर्टिकुलर जोन में दिखाई देता है कि यहाँ पर एक कंसोलिडेशन मोड में ये पर्टिकुलर इंडेक्स जाता हुआ दिखाई दे सकता है थोड़े टाइम के लिए, और फिर उसके बाद जब से ही ये ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई देगा तो यहाँ पर एक तेजी के बारे में हम यहाँ पर सोच सकते हैं कि यहाँ पर एक तेजी आ गई है। तो एक यहाँ पर आप देखिए रेजिस्टेंस है, अगर इसे क्रॉस करता है तो पॉजिटिव मानेंगे, अदरवाइज थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देंगे। तो निफ्टी मिड कैप के बारे में ये है। अब देखिए मिड कैप पॉजिटिव था, निफ्टी मिड निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर पॉजिटिव था, बट बात करें स्मॉल कैप की तो स्मॉल कैप यहाँ पर पॉजिटिव नहीं कहेंगे कि पॉजिटिव ही है, बट फ्लैट था, ठीक है। और फ्लैट की वजह से आप देख पा रहे होंगे कि जो आपके पास स्टॉक्स होंगे, ठीक है, वो यहाँ पर मूव नहीं कर रहे होंगे या फिर थोड़ा बहुत ही किसी ने मूव किया होगा या थोड़ा बहुत गिरता हुआ नजर आया होगा, तो वो इसी वजह से था। स्मॉल कैप में यहाँ पर तेजी नहीं थी, स्मॉल कैप थोड़ा सा वीक नजर आता है, ठीक है। इस पर्टिकुलर लाइन के जैसे ही ऊपर जाएगा मैं थोड़ा सोचूंगा ठीक है अब ठीक है, बट स्टिल पॉजिटिव होने और ना होने का रीज़न क्या है कि अभी यहाँ पर इतना अट्रैक्शन बना नहीं है, प्लस में कुछ इवेंट यहाँ पर आगे इस तरीके के हैं कि यहाँ पर किसी तरीके का व्यू अभी बनाना, ठीक है ना, समझदारी का संकेत नहीं होगा, बट स्टिल लॉन्ग टर्म का व्यू है तो बाय ऑन डिप्स की रणनीति है क्योंकि चीज़ों को ऊपर ही जाना है। बट अगर शॉर्ट टर्म का व्यू है तो हमेशा याद रखना है कि चीज़ों को स्टॉप लॉस के साथ काम करेंगे तो यहाँ पर पैसा बनेगा, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट ही सबसे बड़ी चीज़ स्टॉक मार्केट में होती है। तो ये पर्टिकुलर लेवल है पंद्रह हज़ार छः सौ तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर के आसपास का, इसके ऊपर जाएगा तो ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर मुझे थोड़ा एक कंसोलिडेशन फेज में ये पर्टिकुलर इंडेक्स भी जाता हुआ दिखाई दे रहा है दूसरे इंडेक्स के साथ में। तो यहाँ पर देखते हैं अभी नेगेटिविटी भी नहीं है तो यहाँ पर पॉजिटिविटी भी नहीं है, थोड़ा सा इस चीज़ के बेसिस पे हमें काम करना है। बाकी मार्च मंथ था वो यहाँ पर शायद बेकार मंथ था, ठीक है, बट यहाँ पर हो सकता है कि जो गिरावट होनी थी हो गई, अब जो पर्टिकुलर स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन है वो यहाँ पर बना रहेगा और मार्केट और शेयर यहाँ पर ऊपर जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब बात करते हैं एक इंडेक्स की जिसका नाम है निफ्टी बैंक। अगर हम निफ्टी बैंक इंडेक्स को देखते हैं तो यहाँ पर एक पॉजिटिविटी बनी हुई है और मुझे लगता है कि निफ्टी बैंक का जो इंडेक्स है सबसे पहले अड़तालीस हज़ार एक सौ सत्तावन के आसपास जाता हुआ दिखाई दे रहा है और जैसे ही इस पर्टिकुलर लेवल को यहाँ पर टच करेगा और यहाँ देखिए ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया है और इसे टच करेगा तो मुझे लगता है कि अब ये जो इंडेक्स है और तेज भागने को तैयार है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ है reverse cup with handle pattern का, ठीक है, inverted head and shoulder pattern का यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया है और चीज़ें यहाँ पर और अच्छे से भागती हुई दिखाई दे सकती है। और इंडेक्स की अगर मैं टारगेट की बात करूँ तो अगर ये इंडेक्स इसके हिसाब से चलता है तो यहाँ पर एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल सकती है। इंडेक्स इक्यावन हज़ार पाँच सौ के आसपास जाता हुआ दिखाई दे सकता है जो कि सात आठ परसेंट है। तो यहाँ पर क्या है, आपको बैंक की तरफ ध्यान देना है। बैंक की तरफ आप ध्यान दोगे, कुछ बैंक है पीएसयू में, कुछ बैंक है दूसरे जो कि यहाँ पर अच्छे नजर आते हैं, ठीक है ना, उनकी तरफ ध्यान दोगे तो शायद आपके पैसे अच्छे खासे इस पर्टिकुलर मंथ में बनते हुए नजर आ सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे पीएसयू बैंक दोबारा उठ के खड़ा हो गया है विद अ पॉजिटिव नोट, ठीक है, जो कि मैंने पिछली वीडियोस जब मैंने बनाई थी इंडेक्स से रिलेटेड तब भी बताया था कि बैंकिंग पे ध्यान देना है, पीएसयू की तरफ ध्यान देना है, और क्योंकि यहाँ पर नेगेटिविटी शो नहीं होती और अभी भी बहुत सारे बैंक यहाँ पर अंडर परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने 52 week <coughs> sorry all time high से बहुत सारे बैंक है जो यहाँ पर काफ़ी नीचे हैं, उनकी तरफ आप एक बार गौर फरमा सकते हो, देख सकते हो। बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है ना, कुछ उल्टा भी हो सकता है, कुछ अलग तरीके से। बाकी फार्मा देखिए, निफ्टी फार्मा पॉजिटिव बना हुआ है, बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जो निफ्टी फार्मा को स्ट्रांगली लीड करते हुए नजर आ रहे हैं, तो निफ्टी फार्मा की तरफ आप नज़रें बना सकते हैं और स्मॉल कैप की तरफ ध्यान दोगे तो वहाँ पर रिस्क जरूर होता है, बट पैसे भी वहीं पर ही बनते हैं। हमारे चैनल का नाम है SMALLCAPINVESTOR, तो इसलिए हम स्मॉल कैप से रिलेटेड बातें करते हैं। है बहुत सारे यहाँ पर फार्मा स्टॉक जो हमारे पास है, तो इसलिए याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप जानना चाहते हो, साथ में काम करना चाहते हो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven course, और साथ में यहाँ पर काम कर सकते हो, तो आपको स्टॉक से रिलेटेड यहाँ पर पता चलता हुआ नजर आएगा। तो दो इंडेक्स से रिलेटेड हमने बातें कर ली है, बट स्टिल आप चाहोगे तो यहाँ पर आईटी को भी देख लेते हैं। आईटी यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिव दिखाई देता है, ठीक है, मुझे लगता है कि यहाँ से बाउंस बैक हो सकता है, ठीक है, बट स्टिल देखना है। कुछ ही स्टॉक्स है जो यहाँ पर स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन बना हुआ है, बाकी यहाँ पर थोड़ा सा इधर उधर का ही मामला है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है चीज़ों को। यहाँ पर नया मंथ शुरू हो रहा है, ठीक है, तो उस तरीके से ऑब्जर्व करना है, देखना है कि यहाँ पर कहाँ पर अट्रैक्शन बना हुआ है और उसके हिसाब से यहाँ पर पैसे डालोगे तो आपके पैसे बनते हुए नजर आएंगे। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.